Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ समर की एक ऐसी कंप्लेन जो बहुत सारे लोगों को हैरान परेशान कर रही है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ sweaty feet या फिर हमारी मेडिकल टर्म में बोले तो Pitted keratolysis. ये कंडीशन ऐसी है जो समर में बहुत सारे लोगों को होती है। हमारे समर में क्या होता है, हमारे शरीर पर पसीना बना रहता है और फिर ये पसीने में बैक्टीरियल ग्रोथ होता है और फिर वो हमारी स्किन को डिस्ट्रॉय कर देता है और स्किन की कंडीशन ऐसी बना देता है। तो आज मैं बात करने वाली हूँ इस मेडिसिन के बारे में जो आपकी ये कंप्लेन को सिर्फ और सिर्फ 10 दिन में निकाल फेंकेगी। अभी कुछ दिन पहले मेरे पास पेशेंट आया था, उसने बहुत सारे लोगों को बताया था और बहुत सारी मेडिसिन ट्राई कर चुका था, लेकिन उसको ये कंप्लेन में बिल्कुल ही राहत नहीं मिल रही थी। फिर वो मेरे पास आया, मैंने उसको होम्योपैथी मेडिसिन दी। ऐसी मेडिसिन आती है, इसको कैसे लेते हैं, कहाँ मिल जाएगी, ये मैं आगे बताने वाली हूँ, वीडियो में इन तक बने रहिएगा। ऐसी मेडिसिन मैंने उसको सिर्फ दो मेडिसिन दी। उन दो मेडिसिन की वजह से जो उसकी कंप्लेंट बहुत टाइम से थी वो सिर्फ और सिर्फ दस दिन में चली गई। तो पहले बताती हूँ एक स्किन कंडीशन होती किसको है। ये जनरली उन लोगों को होती है जिनको बहुत सारा पसीना होता है और ख़ास करके उन लोगों को जो ऑफिस में पूरा दिन सॉक्स पहनकर सुबह से शाम तक बैठना पड़ता है, या फिर हमारे मिलिट्री मैन को हो सकती है, हमारे जो किसान भाइयों है, जो फार्मर है, जो पूरा दिन खेत में काम करते हैं उसको हो सकता है। लेडीज़ में ये कंप्लेन बहुत ही कम देखने को मिलती है। फिर भी ऐसी लेडीज़ जिसको मैनिक्योर और पेडिक्योर करवाने पार्लर में जाती है, वहाँ से उनको इन्फेक्शन लग सकता है। एक स्किन कंडीशन उन बच्चों में भी हो सकता है जो सुबह से शाम तक स्कूल में रहते हैं और उसको सुबह से शाम तक सॉक्स पहनना पड़ता है। तो आज मैं लेडीज़ या फिर जो जेंट्स है या फिर बच्चे हैं उसकी सेपरेट मेडिसिन बताने वाली हूँ और फिर उसको ये भी बताऊंगी कि उसको प्रिवेंट कैसे किया जाए। तो पहले बात करते हुए स्किन कंडीशन होती किससे है। ये स्किन कंडीशन जनरली पसीने वाले लोगों को होती है। क्या होता है, हमारे स्किन पर जो पसीना बना रहता है उसकी वजह से जो स्किन होती है वो पूरी डैम्प हो जाती है और यहीं पर बैक्टीरियल ग्रोथ को आगे बढ़ने की एटमॉस्फेयर मिल जाता है। बैक्टीरिया जैसे कि एक्टिनोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, कोरिनोबैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया खास है जो ये sweaty feet को पैदा करता है। ये बैक्टीरिया क्या करता है, वहाँ पर ऐसा केमिकल बना देता है जो हमारी स्किन को डैमेज करता है और फिर हमारे स्किन में ऐसे खड्डे खड्डे बना देता है। तो अब मैं बताती हूँ इस कंडीशन को कैसे प्रिवेंट करें। मैंने जैसे बोला कि ये कंप्लेन ज़्यादातर उन्हीं लोगों में होगी जिसको पूरा दिन बहुत पसीना आता है, या फिर जो सॉक्स पहनकर पूरा दिन ऑफिस में बैठा रहता है, स्कूल में बैठा रहता है, या फिर ऐसे पर्सन जैसे मैंने बोला फार्मर या मिलिट्री मैन, ये सारे लोगों को क्या करना है कि अपना जो सॉक्स है वो सॉक्स कॉटन का ले जो हमारा पसीना एब्सॉर्ब कर लेता है, ऐसे सॉक्स पहननी है।
और बन सके तो ऑफिस में जब काम कर रहे हो तब सॉक्स और शूज़ निकाल दे, या फिर पॉसिबल हो तो एक सैंडल ले आइए और वो सैंडल पहनिए, जिससे आपके पैरों में हवा की ओवर होगी और फिर वहाँ पसीना नहीं होगा। आप जब भी सॉक्स पहनकर सुबह जाते हैं तो उसमें एंटी Perspiration वाली जो पाउडर आती है वो डाल दीजिए ताकि आपको पसीना है वो थोड़ा कम हो। और सुबह और शाम को आप अपना पैर एंटीसेप्टिक लोशन से ज़रूर धोइएगा ताकि आपको जो बैक्टीरियल ग्रोथ हो वो ना हो। अब बात करते हैं Treatment की। तो पहले बताती हूँ एलोपैथिक Treatment में आपको क्या करना है। एलोपैथिक Treatment में आती है ऑइंटमेंट जो आपको सुबह, दोपहर और रात को लगानी है। और एक ऑइंटमेंट का नाम है क्लिंडामाइसिन। क्लिंडामाइसिन जेल आती है, वो सुबह, दोपहर और शाम को लगाइए। फिर आती है सैलिसिलिक एसिड और बेंजोइक एसिड की ऑइंटमेंट, वो भी आपको सुबह, दोपहर और रात में लगानी है। ये लगाने के बाद आपको पंद्रह दिन या बीस दिन के बाद इसकी इफेक्ट शुरू होगी और फिर ये महीने दिन के अंदर आपको जो कंप्लेन है उसमें राहत दिलाती है। अब बात करते हैं Homeopathic medicine के बारे में। इस तरह की मेडिसिन आती है, इसको कैसे लेते हैं मैं आगे बताती हूँ और उसके साथ क्या-क्या आपको परहेजी लेनी है वो भी बताने वाली हूँ। पहले बात करते हैं कौन-कौन सी मेडिसिन किन-किन लोगों को सूट होगी। जैसे मैंने बोला कि बच्चों में भी ये में हो सकती है कंप्लेन, तो बराटा कार्ब 200 आप अपने बच्चे को सुबह, दोपहर और रात को दें। और फिर आती है सल्फर नाम की मेडिसिन, सल्फर 200 आपको सुबह उठकर और शाम को एक एक डोज देना है। ये बात हुई बच्चों की। अब बात करते हैं जेंट्स को कौन-कौन सी मेडिसिन दे। सबसे पहले आती है सिलिसिया नाम की मेडिसिन। जिसको बहुत सारा Perspiration रहता है और बहुत ही बदबू आती है, कि सॉक्स वो निकाल नहीं सकते क्योंकि पूरा का पूरा जो रूम है उसमें उसकी बदबू फैल जाएगी। ऐसे पर्सन को हमें सिलिसिया 200 लेनी है और सिलिसिया 200 सुबह और दोपहर में, और जो मैंने सल्फर बोली थी वो रात शाम को और रात को लेनी है। फिर मैंने कंडीशन बोली थी कि जिसको छोटे-छोटे गड्ढे हैं वो ट्रीट नहीं हो पाए और उससे ज़्यादा कंप्लेन वर्स होके उसमें से बड़ा एक गड्ढा बन गया है, उस पेशेंट के लिए आती है medicine antim crude. Antim crude 200 उन पेशेंट के लिए है जो पेशेंट बिल्कुल नीचे पाँव भी नहीं रख सकता और उसकी कंडीशन बहुत ही पेनफुल हो। ऐसे पेशेंट को सुबह और दोपहर में एंटीम क्रूड 200 लेनी है, शाम को और रात को सल्फर 200 लेनी है। और रात को जब वो सोने चाहिए तब बेड में जाने से पहले ही सिलिसिया 1 एम लेकर आपको सो जाना है। इसी तरह से आपको 10 दिन के लिए मेडिसिन लेंगे तो आपकी कितनी भी वर्स कंडीशन होगी उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। फिर बात आती है फीमेल की। जनरली फीमेल में कंडीशन नहीं होती है, फिर भी फीमेल में कंडीशन होती है तो उसको लेनी है ग्रेफाइटिस 200। ग्रेफाइटिस 200 सुबह और दोपहर में लेनी है। सल्फर मेडिसिन है वो शाम को रात को लेनी है। और सिलिसिया वन एम मैंने जैसे बोला वैसे आपको रात को सोने से पहले ठीक पहले लेके और पैर में सो जाना है। चलिए अब मैं बताती हूँ होम्योपैथी मेडिसिन आपको लेनी कैसे है। जैसे मैंने बोला ये इस तरह की डब्बी आती है, उसमें ग्लोब्यूल्स आती है, ऐसे सिक्स ग्लोब्यूल्स आपको निकालनी है और डायरेक्ट आपको ऐसे मुंह में रख देनी है। और फिर इसके साथ आपको पानी नहीं लेना है। आपने अगर दोपहर में या रात में खाने में कांदा लिया है तो इस मेडिसिन की गैप दो घंटे की रखनी होगी, क्योंकि कांदे की वजह से इसकी इफेक्ट कम हो जाती है। अगर आप होम्योपैथी मेडिसिन ले रही है तो आपको कॉफ़ी बिल्कुल नहीं पीनी है। जी हाँ, आपको कॉफ़ी पीने से इस मेडिसिन की जो इफेक्ट है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए जब भी आप होम्योपैथी मेडिसिन ले रहे हो तो आपको कॉफ़ी अवॉइड करनी है। फ्रेंड्स, मैंने इसमें बताई है कोई भी मेडिसिन के बारे में आपको समझ नहीं आ रहा हो, वो कैसे लेनी है, कितनी पोटेंसी में लेनी है, या फिर आपकी जो कंप्लेन है वो मुझे डिटेल में कमेंट में लिख दीजिए ताकि मैं आपको बता सकूँ कि आपकी कंप्लेन के अनुसार कौन सी मेडिसिन आपको सूट हो रही है और उसको कितनी पोटेंसी में ले रही है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि समर की एक कंप्लेन हो जो उससे छुटकारा मिल सके। और इस चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर पास वाला जो बेल बटन है उसको भी दबा दीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो आए तो आपको पहले पता चल सके। <laughs> So friends, till this step, bye.